Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में जो आपका यूपीएसआई सब इंस्पेक्टर का 12 नवंबर 2021 को '2nd Shift में एग्जाम कंडक्ट कराया गया है, तो 12 नवंबर 2021 को '2nd Shift में पूछे गए जीके जीएस और सामान्य हिंदी के लगभग 33 जीके के क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकन होगा उसको भी दबा लें, इससे आने सारी नई वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा आप लोग। गाइस, यूपीएसआई सब इंस्पेक्टर का 12 नवंबर 2021 का '2nd Shift का एग्जाम खत्म हो चुका है। '2nd Shift में पूछे गए जीके जीएस और सामान्य हिंदी के लगभग 33 क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लाइक नहीं की तो लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं की तो शेयर कर दीजिए। सो गाइस, पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि केशवानंद भारती मामला कब आया? तो केशवानंद भारती मामला जो है वर्ष 1973 में आया था, तो 1973 आपका करेक्ट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन है गाइस कि किस रक्त समूह का व्यक्ति सर्वग्राही कहलाता है? किस रक्त समूह का व्यक्ति? एबी रक्त समूह का व्यक्ति सर्वग्राही कहलाता है, तो एबी आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। सो गाइस, अगला क्वेश्चन पूछा गया था अनुच्छेद 17 किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 17 जो है ये अस्पृश्यता से संबंधित है, तो अस्पृश्यता आपका करेक्ट आंसर हो जाता। चौथा क्वेश्चन है गाइस, उत्तर प्रदेश के कितने जिले राजस्थान से लगे हुए हैं? तो उत्तर प्रदेश के 2 जिले हैं जो कि राजस्थान से लगे हुए हैं, तो 2 जिले आपका करेक्ट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन है गाइस, बानवा संविधान संशोधन कब हुआ? तो बानवा संविधान संशोधन वर्ष 2003 में हुआ था, तो वर्ष 2003 आपका करेक्ट आंसर हो जाता। छठा क्वेश्चन है गाइस, उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल पलास कब स्वीकृत किया गया था? तो उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल पलास 4 जनवरी 2011 को स्वीकृत किया गया था, 4 जनवरी 2011 आपका करेक्ट आंसर हो जाता। सातवां क्वेश्चन है गाइस, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल, तो रेटिनॉल आपका करेक्ट आंसर हो जाता। आठवां क्वेश्चन है गाइस, मिठाई में कौन सी संज्ञा है? तो मिठाई में आपकी हो जाएगी जातिवाचक संज्ञा, तो जातिवाचक संज्ञा आपका करेक्ट आंसर हो जाता। उत्तर प्रदेश की दूसरी राजकीय भाषा जो है वो कौन सी है? उत्तर प्रदेश की दूसरी राजकीय भाषा है उर्दू, तो उर्दू आपका करेक्ट आंसर हो जाता।
दसवां क्वेश्चन देखिएगा, 2018 में ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था? 2018 में ज्ञानपीठ पुरस्कार अमिताभ घोष को दिया गया था। तो अमिताभ घोष आपका करेक्ट आंसर हो जाता। गाइस यदि आप लोगों को और भी क्वेश्चन मालूम हो तो कमेंट बॉक्स में सभी क्वेश्चन आप शेयर कर सकते हैं, यदि आप चाहें तो। यदि आपकी मर्जी हो तो सभी क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में शेयर कर दीजिए, ताकि मैं उस पर भी वीडियो बना सकूँ, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मैं आपके सामने शेयर कर सकूँ। ग्यारहवां क्वेश्चन, लखनऊ मेट्रो की शुरुआत कब हुई थी? तो लखनऊ मेट्रो की शुरुआत 5 सितंबर 2017 को हुई थी। तो 5 सितंबर 2017 आपका करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, टेस्ट क्रिकेट में सबसे अधिक रन किसने बनाए? तो टेस्ट क्रिकेट में सबसे अधिक रन सचिन तेंदुलकर ने बनाए हैं, जो एक अपने में एक रिकॉर्ड है। तो सचिन तेंदुलकर आपका करेक्ट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन, फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। तो एसिटिलीन गैस आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। अनुच्छेद 343 किससे संबंधित है? तो गैस अनुच्छेद 343 जो है ये भाषा से संबंधित है। तो भाषा आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। पंद्रहवां क्वेश्चन है राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष सेवानिवृत्त भारत का मुख्य न्यायाधीश होता है। तो सेवानिवृत्त भारत का मुख्य न्यायाधीश आपका करेक्ट आंसर हो जाता। सोलहवां क्वेश्चन है गाइस कि कालिंजर का किला कहां पर स्थित है? सो गाइस कालिंजर का किला ये मध्य प्रदेश में स्थित है। तो मध्य प्रदेश आपका करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, गंगा नदी किस राज्य से नहीं गुजरती है? तो गंगा नदी जो है ये हरियाणा राज्य से नहीं गुजरती, तो हरियाणा राज्य आपका करेक्ट आंसर हो जाता। अठारहवां क्वेश्चन है गाइस, अनुच्छेद बासठ किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद बासठ जो है ये राष्ट्रपति के पद से संबंधित है। तो राष्ट्रपति के पद से आपका करेक्ट आंसर हो जाता। उन्नीसवां क्वेश्चन है गाइस, ग्रीनविच किस देश में है? तो ग्रीनविच, ग्रीनविच जो है ये यूनाइटेड किंगडम में, तो यूनाइटेड किंगडम आपका करेक्ट आंसर हो जाता। अनुच्छेद 19 किससे संबंधित है? सो गाइस अनुच्छेद 19 जो है ये मूल अधिकार से संबंधित है। तो मूल अधिकार आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। 21 क्वेश्चन देखिएगा, चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है? सो गाइस चंद्रकांता उपन्यास के लेखक हैं देवकी नंदन खत्री। तो देवकी नंदन खत्री आपका करेक्ट आंसर हो जाता। अनुच्छेद 124 किससे संबंधित है? सो गाइस अनुच्छेद 124 उच्चतम न्यायालय की स्थापना से संबंधित है। तो उच्चतम न्यायालय की स्थापना आपका करेक्ट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि समान रूप से ठंडा और गर्म, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं शीतोष्ण।
चौबीसवां क्वेश्चन पूछा गया था, अफगानिस्तान का कौन सा प्रांत तालिबान द्वारा नहीं जीत पाया? अफगानिस्तान का जो प्रांत है वो है पंजशीर, जो कि तालिबान के द्वारा नहीं जीत पाया, तो पंजशीर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। पच्चीसवां क्वेश्चन है गाइस, गप्पे लड़ा, गप्पे लड़ाना, गप्पे लड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? थोड़ा सा रॉन्ग हो गया है। तो गप्पे लड़ाना यानी कि बेकार की बातें करना, तो बेकार की बातें करना आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है गाइस, सुहास अलवाई किस खेल से संबंधित है? तो सुहास अलवाई जो है ये बैडमिंटन खेल से संबंधित है, तो बैडमिंटन आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है गाइस, बुद्ध चरित काव्य के लेखक कौन है? तो बुद्ध चरित काव्य के लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है गाइस, नेपोलियन में कौन सी संज्ञा है? सो गाइस नेपोलियन में आपकी हो जाएगी जातिवाचक संज्ञा, तो जातिवाचक संज्ञा आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है गाइस, कंकाल उपन्यास के लेखक कौन है? तो कंकाल उपन्यास के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद, तो जयशंकर प्रसाद आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है गाइस, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल, तो नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है अमरकंटक, तो अमरकंटक आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है गाइस, आईपीएल 2020 के विजेता कौन है? तो आईपीएल 2020 के विजेता है मुंबई इंडियंस। अगर पूछा जाए कि आईपीएल 2021 का विजेता कौन है? चेन्नई सुपर किंग्स। आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन रहेगा, उत्तर प्रदेश के पहला लोकायुक्त कौन है? तो उत्तर प्रदेश के पहले लोकायुक्त हैं विशंबर दयाल, तो विशंबर दयाल आपका करेक्ट आंसर हो जाता। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें, इससे आने सारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। गाइस यदि आप लोगों को अगर क्वेश्चन मालूम हो तो कमेंट बॉक्स में सभी क्वेश्चन शेयर कर दीजिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन मैं आपके सामने शेयर कर सकूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।